ठंड और डर में क्यों हो जाते हैं बाल खड़े, क्या होते हैं goosebumps, क्या होते हैं hair muscles, आज जानेंगे इन्हीं सभी के बारे में। बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। दोस्तों, हमारे बालों के साथ एक मसल लगे होते हैं जिसे हम एरेक्टर पिल्लई मसल्स कहते हैं। ये मसल्स बहुत छोटे होते हैं और हेयर फॉलिकल के साथ अटैच होते हैं। इन्हीं मसल्स के कारण goosebumps आते हैं। गूज़बम्प का अर्थ होता है बालों का खड़ा हो जाना। हमारे इन मसल्स का जो हमारी स्किन के नीचे बालों के साथ लगे होते हैं, क्या काम होता है, इनको विस्तार से जानेंगे। दोस्तों, इन इरेक्टर पिल्लाई मसल्स का सबसे पहला काम होता है थर्मल इंसुलेशन। दोस्तों, जब हमें ठंड लगती है, जब बाहर मौसम में सर्दी ज़्यादा होती है, तब ये मसल्स अपना जब काम करते हैं तो हमारे बालों को खड़ा कर देते हैं और इन खड़े हुए बालों के बीच में एयर ट्रैप हो जाती है, हवा बंद हो जाती है, जो एक इंसुलेशन लेयर का काम करती है और हमें ठंड से बचाने का काम करती है। तो पहला काम ये मसल हमारे लिए करते हैं वो है हमें ठंड से बचाने का। एयर को ट्रैप करके गर्म कर देते हैं और ये गर्म हवा इंसुलेशन का काम करती है और हम ठंड से बच जाते हैं। दूसरा काम सेल्फ डिफेंस। जी हाँ दोस्तों, आप भी हैरान हो रहे होंगे कि ये मसल सेल्फ डिफेंस का काम कैसे करते हैं, हमारी रक्षा कैसे करते हैं। दोस्तों, आदिमकालीन युग में ये मानव के बड़े काम आते थे, क्योंकि जब ये मसल्स अपना काम करते थे तो goosebumps आते थे और ये बाल खड़े हो जाते थे। ये हमें संकेत देते थे कि कोई जंगली जानवर है जो हमारा शिकार कर सकता है। जंगल में जब कोई बड़ा जीव आ जाता है तो छोटे जीव के ये बाल खड़े हो जाते हैं। वो इन्हीं इरेक्टर पिल्लई मसल्स के कारण होते हैं और जीव को ये एहसास दिलाते हैं कि तू खतरे में है। इस तरह से ये सेल्फ डिफेंस मैकेनिज्म का काम करते हैं और बालों को खड़ा करके हमें बड़ी समस्याओं से बचाते हैं। तीसरा काम सीबम एक्सक्रीशन। हम सब जानते हैं कि हमारी स्किन के नीचे सीबेशियस ग्लैंड्स होती हैं। इन ग्लैंड्स में सीबम बनता है। ये सीबम हमारे बालों को प्रोटेक्ट करता है, उसको नेचुरल ऑयल प्रदान करता है और उसको हाइड्रेशन और मॉइस्चराइजेशन देने का काम करता है। दोस्तों, ये इरेक्टर पिल्लाई मसल पुश करते हैं सीबम को स्किन की तरफ हेयर फॉलिकल के जरिए, जिससे हमारे बाल प्रोटेक्ट रहते हैं, नमी में रहते हैं। और चौथा काम फॉलिकल स्टेबिलिटी। ये इरेक्टर पिल्लई मसल हमारे फॉलिकल को स्टेबल करने का काम करते हैं। ये उसे सहारा देते हैं, ये उसे ताकत देते हैं। हेयर फॉलिकल के साइड में और नीचे रहने की वजह से ये इसे सपोर्ट करते हैं और फॉलिकल को स्टेबल और मजबूत बनाने का काम करते हैं। तो दोस्तों, ये बालों के मसल, बालों की मांसपेशियां बालों के लिए बहुत काम करती हैं और हमारी स्किन को और बालों को बचाने के साथ-साथ सेल्फ डिफेंस का भी काम करती हैं और बाल इनकी वजह से ही खड़े होते हैं, जिन्हें हम goosebumps कहते हैं। तो दोस्तों, आज आपने जाना हेयर मसल यानी इरेक्टर पिल्लई मसल हमारे लिए कितने लाभदायक हैं। मैं उम्मीद करता हूं कि ये हेयर सीरीज आपके लिए काफ़ी लाभदायक साबित हो रही होंगी और आपके ज्ञान में वृद्धि कर रही होंगी। यदि आपको लगता है ये ज्ञान स्प्रेड किया जाना चाहिए, फैलाया जाना चाहिए और लोगों तक भी ये पहुंचना चाहिए, तो आप इन वीडियो को शेयर अवश्य करें। और यदि आप नए हैं और चैनल अब तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसे अवश्य कर लें और नोटिफिकेशन बेल दबाना ना भूलें ताकि कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो। नमस्कार।